अच्छा लाग रहा है और लंबा सफर करका है रामर चाइबी बहुत अच्छी है और खादबी तो अच्छा मतasनलों भी तो नील बहुत अच्छी सनदे इती अधिक आधि यहां पर अच्छी परपर्ट्टी आस पास हैं अच्छा लग रहा है और हर चीज की फैसलेटी बढ़िया से अच्छा लग झाले है और ही जड़ अच्छा लगड़िया सब्साइब na ूर्ड़ रहा है और है और है और है से बढ़िया और है और है कर दो कर सकते हैं कि गोल्डन हट रेड़ मेंगो में जैसा ट्मॉस्पियर है एक एंपियस इतना बढ़िया है यहां पर और एक बाहर बैठने का भी एरिजमेंट है वहां पर भी खा सकता है बंदा और बफे भी है हर तरह की असूलत यहां पर वेलेबल है सबसे बड़ी बात है बच्चों के लिए हम देख सकते हैं कि ऐसे प्यारे प्यारे जूले इनके पास पार्गी की बहुत खुली डूली जगह है जीटी रोड के उपर सेता है यह और बड़ी फैमली बड़ी लई एर और मसे लह रहे हो किद्धा लग रहा तानूं गोल्डन हट रेड मेंको देवाच्छ बहुत अच्छा लाग रहा है और लंबा सफर कार का आया राम और चाय बहुत अच्छी है और खादा बेता बहुत अच्छा मनलब की नील बहुत अ कि रिदैसा कि घज़ना चाहा और हो लंचे आञे को प्रकूल कंड़ कड़का आपने खाब बिल्कुल बहुत अच्छा बहुत नाइस एक्प्रियंस बहुत अच्सानी प्कुछ बहुत अच्छा च्छा अुत अच्छा है को रहाता वाँ एक्ने सी बोश वादी पुरी और होने गुटी रोड जोते हैं तरह अंग हो इस सब करेंगे वह जो नहीं से एक जांग है विटी गोलडन हर्ट रेड्म वेच्ट जैस्टीग के दिन हल तुसे ही उन्जाइक और रहे हो तो उन्हों कई चाहल हुशी है और मदना जाया लुट खिचा के बहुत बवाधिया लगा विख्षानु लोकेशन बहुत बवाधिया है साश्री काल जी राम राम ये अपना गोल्डन हट का न्यू बैंकट हाल ये अपना उपर का आलग है इसमें बार सेट अप उपर से जो गैस्ट का राम से और निचे ये अपना ये ओसिस हाल का इधर है और नया हाल है जो जो गोल्डन उसे त्यार हो वाया है हर चीज उसमें बड़े त्रिक्के से और बड़ा सुंदर बनाया है ये है हमारा गोल्डन हट का न्यू बैंकट हाल हम देख सकते हैं कि गोल्डन हट में लेव लेश बफट जो की पांसोचोवी रुपए में सेटेड़े और संड़े को डिनर टाइम सास से ग्यारा बजे है और कंडिशन जो सेल्फ सर्विस है यहां पर और मनेज्मेंट जो है वो किसी को भी अडमिशन दे सकती है जो और हम कर रहे हैं जब लोग अथे हैं थोड़ा सा अंदर जाते हैं तो थोड़ा सा हमका मन में में खुशी रहती है ठाने की और जब आते हैं तो वह खुशी को ले कर जाते हैं कया लगत आप सबस्क्राइब क्याना जांगे कि यह जो सौने पर सौगा गूल्डन हर्ड और एंक उननका अल ईयसे सौने पर सौगा है और सौल स्भाश है और और वी कृलिटि प्रोइड कि जाते हैं क्या करना चाहिए? सर में चीज किया होती है? हमारी quality, हमारी quantity, हमारी hospitality में चीज हम इन तीनों में focus रखते हैं हम सूचते हैं हर गेस्ट हैं से satisfy हो के जाए किसी को भी क्यमी ना लगे बाइजी बाईड़ाई भी टेस्टी है हान जी सफाई भी बहुत है ញक लगेरे अंबे महीं आद्य भया है गोल्डन हट अलेदा बहुत ही वधिया इनना यहो शर्विसा बहुत ही वधिया फूड तुमाद मैं एबरी मांथ दास्ट भी किती होना अपनी फैमिली में देके थी बहुत ही फैमिली पूरी साथिस्फेक्शन आई पूरे मत्रव सर्दस्थ और खाने दूजिदा पाम रु सब्सक्राइब कोई कादे कंपलेट ही नहीं आई मैंटम के तलगे इस बहुत अच्छा फूर सिगांजिदा कह रहा है हां जी अच्छाना इनना पूरा मजा है हां जी सर आप बैक्बोन है इस गोल्डन हट रेड मेंगो की क्या कहना चाहेंगे लंग समय से नहीं करते हैं और रहें के हैंगो की जाते हैं यहाँ और को आप सौने पर काम हसल कर रहे हैं क्या करने जाएं लिकुल सर फस्ट फॉल तो सर वेलकॉम इन गोल्डन हट रेड मेंगो आपका स्वागी तैसर ने आप पता रहे हैं सर काफी टैम से वाएं दे रहे हैं यहां पे सर काफी अच्छी काफी घुशी मिलती है जीन चीजों से गैस जब रहा हमर लिम्टेड बफे है कोई मर्जी कोई कुछ मर्जी खाता रहे है बिल्कुल सर इसमें सेल सर्विस का ही पोसीजर एंसर आप देख सकते हैं देखिए दिनर का हमारा मैनू में सरी इसके बफे लगता है या निच नों रहेंगे सर हमारा लांच ओडिना दोनों रहता है सर छीलिंद को यह संडे का दिन गुलड़न हैट में आप लोग बैठे हूँ इस एं बढ़ा है उपर दो सफोब्स एक विए रहते हैं। और यहां पर अच्छी परपटी आस्पास तो नहीं है गॉल्टन बेर हमारा हम बैसी दो दाई डाज साल से यहां पर आ रहें है रेगुलर और रेगुलर ही हम लोग यहां पर आते रहते हैं फूर अच्छा है यहां की सर्विस बहुत बढ़ी है सब कुछ बढ़ी बात है की में और भी जब अगला दूसरी पर आता है क्योंकि पहले देखें रेड मैंगो और आप गोल्डन हट्स रेड मैंगो क्योंकि यह कंभीनिशन है गोल्डन हट वालो का लंबाक्स पीरेंस और यह बैक मैंगो वालो का यहां पर सक्क्राइब एक बेस्ट रेस्ट रेस्ट और सर्वीसी के मामले में थौक अपक लास और इनका टेस्ट तो इसी सवाँ घ्राइब तैस्ट वाइब आते हैं रेड मेंगो और गल्डन में तो फर्क आया हिए ठोड़ा टेस्ट और बढ़िया थे हम तो रेड्मिंगो बहुत पहले से आरे रेड्मिंगो भी और गॉल्डन अट्रोनेक बाद और भी अच्छी सुजदा मिदरी है और बहुत बढ़िया अच्छा लग रहा है और हर चीज की फैसिलिटी बढ़िया से क्या है हम देख रहे हैं कि आप लोग उन्जॉय भी करें और यह क्या इंस्टुमेंट है के वारे में क्या कहने चाहेंगे सर्च वर्च्वल रियालिटी डिवाइस एक हार्डवेर है वीर है विए एडसेट जैक टेकनोलोज्य है मेटावरस उससे आपको रूबरू कराता है मेटास्वेर्स में जब आप इसको हैडसेट को लगा के फिल करते तो आप कोई भी 3D environment को immersive room में फिल कर सकते हो आप इस चेर में बड़े बड़े वर्ल्ड का कोई भी area travel कर सकते हो आप अपना वेटर कर सकते हो shopping कर सकते हो बहुत कुछ इस technology में और यह technology metaverse जो technology है आने वाला future है सरी जो भी इंटरनेट आप इस्तेमाल करते हो उसका next level 3.2 तो इसी technology पर आज हम सब इकठा हुए और इसी विशह में बात कर रहे हैं और आपने चूज भी किया फिर रेड मेंगो एक नाइस प्रोपर्टी अज़र हमेरा हमारा हमेशा यहां पर प्रोग्राम होते रहते हैं और बड़ इची hospitality है यहां पर जी और प्रेंम ची भी हमारे साथ सब सब कराई मुसरे सब mater को हे नाइक हमें सबीटाक्रणाइं प्लीज सब्सक्राइब साइमंट ने साया था मिचिसद्य कार्णाइ कोफुक्रण देख बिएषगर विश्चार का इंसम व्योठquito क प्लीज क mitä ओ यहां से स्टार्ट खोते ह अधियर सेटेबल की स्टफिंग करने जाए चाहिए इसको आगे हमारे सेलेड बार इसमें आपको 10 बारा तरह का पूरा सेलेड मिलेगा सर इसमें आपको डिशेन तैप्सिं टाप्स अभूल में टाप्स जुप होंगे सर इसमें कि यहां से हमारा बेन को स्टाट रहे तर से यहां से हमारा इस इतने भी है जितने भी एकोड़ा तर रहे हैं धिस्टर प्लॉग मंखिनी है सर फिर दो लाइब चलेंगे स सब्सक्राइब चिल्ली चाम्प रहें कि सर इंडीन सिसर पनीर भूजी यलोड डाल का हमारा लाइब सारा सिस्टम जी है तो गैस को जी साफ से अपनी मंद प्संद की अपोड़े दो चोईस वागी सर पनी लबाबदार है सर जाफ रानी कुफसा है सर जी हमारे सर ब्रेट्स वेरा सारा लाइब कंसेप्ट है जी इसमें आपको मिसी रोटी लच्छा प्रांथा बटन नान प्लेन रोटी सारी आपके छोईस पर मिलेगी सारा लाइब जी इस सारा में कोस का सब्सक्राइब मिश्रूम दो प्याजा ये मिक्स वेजटेबल है सर ये कॉंटिनेंटल फूड़ आ गया सर हमारा बैस्ट अनुपलिता नू तर कॉंटिनेंटल सर सेकिंड चीज स्पेक्ट ये सर ये चाइनीज के साथ वेजटेल होड़ गालिक सॉस सब्सक्राइब कॉंबिनेशन ये सर लाइब कॉंटेप्ट है हमारा सारा ये लाइब कॉंटर जिसमें हमारा नूडल है सर पास्ता बोग तैप्स आप सॉसिज और ये मंगोलियन फूड़ है सार इंगलिस वेजटेबल सब्सक्राइब कॉंटर जिसमें आपको तीन तरह के डैजर मिलेंगे सर गर्मा गरम जाले भी कि रस भरी है सर गुलाब जामून हैं जी या सर क्या करना चाहेंगे कि सबसे बड़ी बात है कि गोल्डन हट रेड मंगो में होस्पेटल्टी जो कि हम देख सकते हैं कि आपके जितने भी यहां काम करने वाले हैं उनके फेस इंप्रेशन बहुत लाइट हैं और जिस तरह के से वह बहुत ही लाइटली प्लाइटली जो है स सेल्फ सरविस है लेकिन सेल्फ सर्फस में भी वह बहुत ज्यादा अपने कस्टमर्स का ध्यां रखते हैं बिल्कुल सर हमारा एक सब्सक्राइब करता है सर तो हमारा यह के साथ अच्छा यह को वहार है तैसर कि हम उनको ची सची सर्विस प्रवाइड करा पाएं और बैस से इस होटल की ओपनिंग 2021 में मैंने ही करवाई थी यह मेरे हाथ की ओपनिंग है तब से मैं यहीं हूँ में रोग तो यह है मेरा ऐसे टिपके कोई काम नहीं करते हैं समझ गें दूसरा क्या है कि हमने जो एटम जो रेसिपी जो स्पार हमने शुरू में दिया तो अब भी वही च जल रहा है इसकी बज़े क्या है कि ओपनिंग का से अभी तक यहां है जहां सेब चैन्ज होते रहते हैं वहां टेस्ट में भरकाता रहता है ठीक हमारा एक ही मोटिफ रहता है जेस्ट को यह हाईजनिक खाना के लाए एक दम तिक ही रूसरा क्या है जेस्ट कोई भी आए यह नहांसे कोई नराज होके लए जाए हमारा एक इमोटिफ रहता है कि तुक्स होगे जेता है हमारी हर आइटम लगी हुई है आप 500 में हमाई 45 आइटम में हैं हमारी हर आइटम के लिए लाइफ के लिए सफ अलग अलग रखे हुए हैं हमें जो ग्याश्ट अपनी मर्दी से म परड़े मिनू चेंज होता है, हर मिनू में अलग अलग आइटम दे लेगिया, परड़े, हमारे जो अपने सर हैं, कोर्टन हट के M.D. साथ, जराना जी, वो इस बुतल लाइन में बहुत पुराने हैं, उनके कई ओटलेट हैं, जैसे आपके, वो मुख्षलम हो गया, पानी प मुख्षेत्र, हम्वाला, और उसके बाद आपका पट्याला आगया, यह लुद्याना, और इसके बाद हमारा खुल रहा है, अमरिसर्व, ठीक है जी जो है, तो इस लाइन में हमारे बहुत पुड़े असाही आदमी हैं, उनोंने सेवा भी बहुत करी हैं, उसके बाद होट पैसा ख्रमा सकते हैं, उनको रोजगार में सकता है, इस ताइब से, और रणा जी ने हमारे होस्पिल भे खुले और जो घ्री घ्री शेवा की, ठीक हैं, वो बहुत अच्छे हैं, हमारे अमनी साथ, और जो है तो उनके हिसाब से यह सारा काम चल रहा है, ठीक हैं, और हम भी अच्छे हैं, गलाब उनकी हिसाब से ही महनत में लगे हुई है, यही चीज़े हैं कि हमागे जो आगे ली जाएगे, और रेड मंगो की बैकबून, यह जो बेंकर ठाल है, क्या कहना चाहेंगे, कि जब बंधा अंदर आजाता है, तो उसको एक बड़ी एंबिस में होता है, और जो भी यहां पार्टी करता है, तो वो आगे-अगे चेन बन रही है, क्या करने हैं? मिल्धामरागां खुद काहाँ होता है, फिर तो अब भी जог गुर्डवार, जो एफट कर रहे थ हैं, तो इस इफट के साथ में हम चल रहे हैं, बार लगाररणा है और वह हमारा चलता रहे और यही इफट हमें आगे, फंक्शन देता रहा हो और जो दे रही है, झाल झाल